हमारा जो टॉपिक है वो है variation in effective gravitational acceleration with latitude due to earth rotation. अब हमें ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन में जो चेंज आएगा उसके लेटीट्यूड की वजह से जो अर्थ रोटेट कर रही है, आपको मालूम है अर्थ रोटेट कर रही है। तो चलो यहाँ पे मैं टॉपिक का नाम लिख रहा हूं, ध्यान रखना, variation in effective gravitational acceleration G with latitude due to Earth's rotation. अब यहां पे क्या है बच्चों, देखो अर्थ की रोटेशन की वजह से ऑब्जेक्ट के जी में जो चेंज आएगा वो हमें यहां पे देखना है। अब यहां पे variation in effective gravitational acceleration G with latitude due to earth rotation. अब मान लो यहां पे मैं आपको एक फिगर ड्रॉ करके बता रहा हूं कि जी में अर्थ की रोटेशन की वजह से क्यों चेंज आएगा और वो कितना होगा, वो फॉर्मूला भी हम डिराइव करेंगे। लेकिन पहले देखो यहाँ पे एक बड़ी सी ये अर्थ मैंने ड्रॉ की है, देखो आप यहाँ पे जो मैंने ड्रॉ किया है वो क्या है, ये एक अर्थ है, देखो अर्थ ड्रॉ की है और ये है उसकी एक्सिस। यहाँ पे जो होगा ये है उसकी एक्सिस, यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूं एग्जैक्ट बीच में, एग्जैक्ट बीच में मैं ड्रॉ कर रहा हूं उसकी एक्सिस, देखो इस तरह से ये है उसकी एक्सिस। अब यहां पे कोई ऑब्जेक्ट जो मान लो कोई एक स्टोन, छोटा सा स्टोन मान लो यहां पे है, ये इक्वेटर पोर्शन होता है, समझ में आ रहा है, ये क्या पोर्शन होता है, इक्वेटर। तो इक्वेटर पोर्शन जो होगा वहां पे कोई ऑब्जेक्ट होगा तो अर्थ तो कैसे रोटेशन करेगी, अर्थ तो इस तरह से रोटेशन करेगी, अर्थ इस तरह से रोटेशन करेगी। तो यहां पे जो ऑब्जेक्ट होगा इक्वेटर पे, ये कहां पे, इक्वेटर पे है, तो जैसे ही अर्थ रोटेशन करेगी तो यहां पे ये जो ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट वो ये एक्सिस से इतने दूर है, देखो इतने दूर, इतना दूर है, जिसको आप रेडियस ऑफ अर्थ भी बोलते हो। क्या बोलते हो, R E, radius of earth. तो जब ये ऑब्जेक्ट रोटेशन करेगा, इक्वेटर पे पड़ा हुआ है, तब उसका रोटेशन अगर आप देखोगे तो इस तरह से आपको ये फील होगा। देखो इसका रोटेशन फील होगा इस तरह से, यहां पे आप देख सकते हो ये जो इक्वेटर पे पड़ा हुआ है ऑब्जेक्ट, देखो इसका रोटेशन इस तरह से आपको दिखेगा। तो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो छोटा सा स्टोन है, ये स्टोन का मास मान लो मैंने यहाँ पे ले लिया है एम, स्टोन का मास एम ले लिया है, और जो पूरी अर्थ है उसका मास है मान लो M E, mass of earth. अब क्या होगा बच्चों, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे घूम रहा है। अब यहाँ पे दो फोर्स लगेंगे। कौन कौन से फोर्स? एक तो ये ऑब्जेक्ट जब गोल घूम रहा है, जब ये ऑब्जेक्ट गोल घूम रहा है तो यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। सेंटर, ये सेंटर है, सेंटर से अपोजिट डायरेक्शन में, सेंटर से अपोजिट डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा और वो होगा M V square upon R E. ये होगा M V square upon R E, जो सेंटर से, ये सेंटर से अपोजिट डायरेक्शन में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है। फिर यही ऑब्जेक्ट पे नीचे की साइड, यही ऑब्जेक्ट पे नीचे की साइड फोर्स लगेगा वेट फोर्स एम जी। क्या लगेगा? Weight force M G. Weight force M G लगेगा। आपको मालूम है अर्थ पे कोई ऑब्जेक्ट को आप छोड़ दोगे तो वो अर्थ के ऊपर गिरेगा। क्यों? क्योंकि उसका वेट फोर्स होता है एम जी जितना। समझ में आ रहा है? कोई भी ऑब्जेक्ट लोगे आप, मान लो आपने कोई ऑब्जेक्ट लिया है और उसको अर्थ पे छोड़ दिया, देखो यहाँ पे मान लो कोई ये अर्थ की सरफेस है और आपने ऑब्जेक्ट को छोड़ दिया तो वो M G force, M G force कौन सी डायरेक्शन में जाता है? नीचे की ओर जाता है। तो वो एम जी फोर्स की वजह से वो एम जी फोर्स कहाँ पे जाता है? सेंटर, सेंटर टुवर्ड सेंटर। तो मुझे एक बात बताओ, ऑब्जेक्ट ये पूरी अर्थ पे, पूरी अर्थ पे ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पे रखोगे तो वो जाएगा टुवर्ड सेंटर। मान लो ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखोगे तो वो भी जाएगा टुवर्ड सेंटर। मीन्स उस पे जो फोर्स लगेगा एम जी फोर्स, वो एम जी फोर्स कहाँ पे होगा? Towards centre. मान लो यहाँ पे आपने किया है तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखोगे तो वो भी जाएगा टुवर्ड सेंटर, क्योंकि यहाँ पे भी क्या लगेगा? एम जी। तो अर्थ पे कोई भी डायरेक्शन में आप ऑब्जेक्ट को रखोगे वो सभी जाएँगे टुवर्ड्स सेंटर, सेंटर की साइड, सेंटर की साइड, सेंटर की साइड ये जाएगा। सिंपल सी बात है। अब यहाँ पे क्या होगा, देखो यहाँ पे उसी तरह से ये ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है और वो जा रहा है टुवर्ड्स सेंटर। तो टुवर्ड्स सेंटर कौन सा फोर्स हुआ? ये, ये यहाँ पे हुआ एम जी और यहाँ पे हुआ M V square by R E. तो एक बात बताओ बच्चों, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे जो पड़ा हुआ है उस पे ये दोनों ही फोर्स लग रहे हैं। अब क्या होगा बच्चों, अब यहाँ पे ये ही ऑब्जेक्ट मान लो यहाँ पे पड़ा हुआ है, ध्यान रखना जो मैं बोल रहा हूँ, यही ऑब्जेक्ट मान लो यहाँ पे पड़ा हुआ है तो क्या होगा अब? अब यही ऑब्जेक्ट अगर यहाँ पे पड़ा हुआ है तो ये ऑब्जेक्ट की रेडियस जो होगी वो थोड़ी कम होगी, उसको घूमने की जो रेडियस होगी ना वो कम होगी, जिसको मैं स्मॉल are बोल रहा हूँ, ये स्मॉल are है। अब यही ऑब्जेक्ट घूमेगा ये पाथ पे, यहाँ पे, ये यहाँ पे मैं डॉटेड लाइन से आपको दिखा रहा हूँ, देखो ये डॉटेड लाइन से मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख लो आप। तो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है वो अर्थ, अर्थ मान लो इस तरह से घूम रही है, तो इक्वेटर पे पड़ा हुआ ऑब्जेक्ट ये बड़ी रेडियस में इस तरह से उसको घूमने को मिलता है, लेकिन यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है वो अर्थ के साथ साथ घूमेगा तो उसको इतनी रेडियस मिलेगी, स्मॉल are मिलेगी, उसको रेडियस ऑफ Earth नहीं मिलेगी, उसको मिलेगी ये एक्सिस से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस, ये आर स्मॉल are मिलेगा, कम डिस्टेंस है, तो ये रास्ते पे ये ऑब्जेक्ट Earth के साथ साथ घूमेगा। अब क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे मैं आर ई ड्रॉ कर रहा हूँ, रेडियस ऑफ Earth. तो एक बात बताओ, सेंटर से अगर मैं लाइन ड्रॉ करूँगा, अगर मैं सेंटर से लाइन ड्रॉ करूँगा कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे अगर मैं सेंटर से यहाँ पे लाइन ड्रॉ करूँगा तो यहाँ पे ये तो आर ई ही होगा। ये क्या होगा बच्चों, इसको तो आप R R E radius of earth ही बोल सकते हो, क्योंकि सेंटर में से यहाँ, सेंटर में से यहाँ पे, सेंटर में से यहाँ पे, कहीं भी अगर आप लाइन ड्रॉ करोगे वो तो रेडियस ऑफ Earth ही है। तो आपको यहाँ पे एक, अ, जेड दिखेगा, आप यहाँ पे देखोगे तो आपको एक जेड दिखाई देगा। वो जेड कैसा है वो देखो, यहाँ पे जो जेड दिख रहा है बच्चों वो जेड इस तरह से है, देखो ये है, ये है यहाँ पे छोटे सर्कल की रेडियस स्मॉल are, ये है यहाँ पे radius of Earth R E, ये आपको जेड दिखेगा देखो, और यहाँ पे ये है फिर से एक आर ई, ओके। तो ये आपको एक जेड दिखेगा। तो यहाँ पे ये जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे पड़ा हुआ है, तो ऑब्जेक्ट जो यहाँ पे पड़ा हुआ है वो यहाँ पे जो एंगल बनाएगा वो होगा लैम्बडा। मान लो इसको मैंने लैम्बडा लिखा है, ये एंगल को मैंने लैम्बडा लिखा है, तो यहाँ पे आपको जो जेड दिख रहा है, तो यहाँ पे जो जेड दिखेगा यहाँ भी क्या बनेगा बच्चों, ये एंगल भी लैम्बडा ही बनेगा। तो यहाँ पे एक जेड है और लैम्बडा लैम्बडा एंगल मैंने एक दिया हुआ है, समझ में आ रहा है। वो लैम्बडा चेंज होगा, अगर ये ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो ये लैम्बडा चेंज हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा जेड इस तरह से दब जाएगा, इस तरह से जेड बनेगा, इस तरह से।
अगर ऑब्जेक्ट यहाँ पे है तो, अगर ऑब्जेक्ट और ऊपर है मान लो और ऊपर, तो जेड इस तरह से लंबा बन जाएगा। तो जैसे जैसे ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज होगी, ये जेड जो है उसकी हाइट वो कम होगी या तो बढ़ेगी, और लेमड़ा की वैल्यू यहाँ पे आपको चेंज होती हुई मिलेगी। अब क्या होगा बच्चों, देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया था जब कोई चीज गोल घूमती है, जब कोई चीज गोल घूमती है तो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट गोल घूम रहा है इस तरह से, तो ये ऑब्जेक्ट जो गोल घूम रहा है उसका गोल घूमने का सेंटर ये है। ये ऑब्जेक्ट जो गोल घूम रहा है उसका गोल घूमने का सेंटर ये है, अर्थ का सेंटर ये है, लेकिन ये ऑब्जेक्ट जो है वो इस तरह से गोल घूम रहा है तो उसका गोल घूमने का सर्कल का सेंटर ये है। तो उसके सेंटर से अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, centrifugal force M V square by, अब आर में ये लिखूंगा, ये R, M V square by ये आर लिखूंगा। क्यों? क्योंकि ये जो सर्कल है उसकी रेडियस क्या है, स्मॉल are है, ये सर्कल की रेडियस स्मॉल are है, तो यहां पे centrifugal force M V square by small R मिलेगा। अब क्या होगा बच्चों, देखो यहां पे मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, मुझे एक बात बताना, मैं एक ये जो है ना ये रेडियस ऑफ Earth, वहां से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर रहा हूं इस तरह से, ये स्ट्रेट लाइन मैंने ड्रॉ की। तो मुझे एक बात बताओ, यहां पे ये स्ट्रेट लाइन और ये स्ट्रेट लाइन, देखो आप, ये स्ट्रेट लाइन और ये स्ट्रेट लाइन दोनों में यहां पे बीच में लेमड़ा है, तो यहां भी एंगल क्या हो जाएगा, यहां भी एंगल हो जाएगा लेमड़ा। तो मुझे एक बात बताओ बच्चों, यहां पे ये M V square by R centrifugal force M V square by R जा रहा है right hand side, M V square by R जा रहा है राइट हैंड साइड, तो यहां पे उसका ये एंगल जहां पे मिलेगा वो जो एलिमेंट होगा, आपको मैंने बताया है कोई भी वेक्टर के दो एलिमेंट होते हैं, एक साइन और एक कॉस। मान लो मैंने इस तरह से यहां पे एक वेक्टर ड्रॉ किया है, वेक्टर ए, ये है वेक्टर ए, तो यहां पे उसके दो एलिमेंट हो गए। मान लो यहां पे थीटा है तो ये होगा ए कोस थीटा, और यहां पे थीटा जो साइड नहीं है वो होता है ए साइन थीटा। यहां पे इस तरह से एलिमेंट होते हैं। मान लो मैंने इस तरह से ड्रॉ किया है कोई वेक्टर, ये वेक्टर बी, तो ये वेक्टर बी के भी दो एलिमेंट है। यहाँ पे मान लो मैंने इस तरह से ड्रॉ किए हैं, तो मान लो यहाँ पे थीटा है तो ये हो जाएगा बी कोस थीटा और ये साइड हो जाएगी बी साइन थीटा।
तो यहाँ पे ये बी के दो एलिमेंट, थीटा यहाँ पे है तो ये बी कोस थीटा और ये हो जाएगा बी साइन थीटा। तो बच्चों यहाँ पे उसी तरह से ये फोर्स है, कौन सा force, centrifugal force, centrifugal force M V square by R, उसका यहाँ पे लैम्बडा जनरेट हुआ, तो उसका ये जो एलिमेंट होगा वो होगा M V square by R cos lambda. तो ये M V square by R का ये कोस एलिमेंट हुआ, ये एलिमेंट समझ में आ रहा है। जैसे मान लो ये ए वेक्टर है, ये ए वेक्टर है, तो ये साइड होगी लैम्बडा यहाँ पे, एंगल यहाँ पे, तो ये उसका कोस एलिमेंट होगा और यहाँ पे टेंजेंट की डायरेक्शन में साइन एलिमेंट होगा। लेकिन मुझे साइन एलिमेंट अभी नहीं चाहिए, तो मैंने सिर्फ कोस एलिमेंट की बात की है। फिर उससे आगे मैंने अभी क्या बताया था बच्चों, ऑब्जेक्ट जहाँ भी रखोगे अर्थ पे टुवर्ड्स सेंटर, ऑब्जेक्ट जहाँ भी रखोगे टुवर्ड्स सेंटर कौन सा फोर्स लगेगा, एमजी। मैंने अभी आपको ये बताया, आपने ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा टुवर्ड्स सेंटर एमजी लगा, ऑब्जेक्ट आपने यहाँ पे रखा टुवर्ड्स सेंटर एमजी लगा। तो ऑब्जेक्ट अगर आपने यहाँ पे रखा हुआ यहाँ पे, तो ये टुवर्ड्स सेंटर, सेंटर की ओर कौन सा फोर्स लगेगा, एमजी। सिंपल सी बात है। तो मुझे एक बात बताओ बच्चों, यहाँ पे ये नीचे की साइड एमजी है और इसके opposite side M V square cos lambda upon R है। ये आपके दिमाग में अब आना चाहिए। यहाँ पे जो मैंने आपको बताया कि यहाँ पे देखो ये ऑब्जेक्ट जो है, ये ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट पे ये नीचे की साइड एमजी लग रहा है और यहाँ पे लग रहा है ये साइड, यहाँ पे लग रहा है M V square upon R into cos lambda. ये ऑब्जेक्ट है, देखो ये फिगर मैंने यहाँ पे फिर से ड्रॉ की है। ये ऑब्जेक्ट उस पे सेंटर की ओर एम जी और सेंटर से अपोजिट, ये अर्थ के सेंटर से opposite M V square cos lambda upon R. तो ये ऑब्जेक्ट देखो, ये ऑब्जेक्ट पे दोनों फोर्स आमने सामने अपोजिट डायरेक्शन के दोनों ही फोर्स मैंने यहाँ पे अलग से लिख दिए। आप देख सकते हो मैंने अलग से आपको लिख के बता दिए हैं। अब यहाँ पे होगा क्या बच्चों, देखो एक चीज याद रखना, यहाँ पे एमजी जो होता है ना, एमजी, ये जो फिगर आपको दिख रही है उसमें ये जो एमजी होता है ना उसकी वैल्यू ज्यादा होती है किससे, इसके ये M V square upon R जो है उससे, M V square upon R cos lambda, M G की वैल्यू इससे ज्यादा होती है, इसलिए मैंने ग्रेटर देन यहाँ पे लिखा है। तो आप बोलोगे सर कैसे हमें मालूम हुआ कि एम जी की वैल्यू इससे ज्यादा होगी? तो मुझे एक बात बताओ बच्चों, यहाँ पे जो भी फोर्स ज्यादा होगा वो डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट जाएगा। वो ये तो सिंपल बात है, जो भी फोर्स ज्यादा होगा वो डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट जाएगा। तो देखो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, मान लो थोड़ी जमीन यहाँ पे अर्थ थोड़ा सा पोर्शन जमीन टूट गई, तो ये ऑब्जेक्ट हवा में ऊपर जाएगा या तो जमीन टूटी तो अंदर जाएगा, सिंपल सी बात है। तो ये ऑब्जेक्ट जमीन थोड़ी सी उसके नीचे से नीचे से जमीन सिरक गई या जमीन थोड़ी सी टूट गई, तो ये ऑब्जेक्ट कहाँ पे जाएगा, जमीन के अंदर घुसेगा। समझ में आ रहा है? तो अभी तो ये जमीन या फ्लोर होने की वजह से ऑब्जेक्ट अंदर नहीं जा पा रहा है, लेकिन मान लो थोड़ा सा गड्ढा बन गया ऑटोमेटिक, तो ये ऑब्जेक्ट कहाँ पे गिरेगा, अंदर की ओर जाएगा। तो इसका मीनिंग यहाँ पे ऑलवेज एम जी की वैल्यू ज्यादा रहती है और ये M V square upon R cos lambda उसकी वैल्यू कम रहती है। समझ में आ रहा है? तो ये ज्यादा फोर्स है, तो ज्यादा फोर्स जो होता है, ज्यादा फोर्स उसमें से कम फोर्स माइनस करो आप, उसमें से कम फोर्स माइनस करो तो यहाँ पे ये नीचे वाला ये ज्यादा फोर्स माइनस कम फोर्स, तो यहाँ पे M G minus M V square upon R cos lambda, तो फोर्स में से फोर्स माइनस किया जाएगा तो आपको मालूम है फोर्स ही मिलता है। फोर्स में से फोर्स में से फोर्स माइनस किया जाएगा तो आंसर फोर्स ही मिलेगा, और ये जो फोर्स होगा वो रिजल्टन एम जी डैश होगा, रिजल्टन एम जी डैश। समझ में आ रहा है? अब आप बोलोगे सर ये रिजल्टन एम जी डैश क्या है, वो मैं बता दूँ। रिजल्टन एम जी डैश, ये एम जी का एम जी नीचे लिखा और ये स्टेप भी पूरा यहाँ पे लिखा, लेकिन ये जो फोर्स है जिसको मैंने बोला रिजल्टन एम जी डैश, तो ये यहाँ पे क्या है, देखो मैं आपको बता दूँ। देखो ये जो है ना वो रिजल्टन वेट फोर्स है। क्या है? Resultant weight force. M G dash का नाम कोई आपको बोले कि ये जो रिजल्टन फाइनली जो रिजल्ट मिला वो क्या है, तो उसको बोलोगे रिजल्टन वेट फोर्स। क्यों? क्योंकि देखो अर्थ ये ऑब्जेक्ट को अर्थ नीचे खींचेगी मान लो टेन न्यूटन से, यही ऑब्जेक्ट को अर्थ नीचे खींचेगी टेन न्यूटन से, और इस पे ऊपर की ओर लग रहा है मान लो टू न्यूटन, ऊपर की ओर लग रहा है टू न्यूटन, तो होगा क्या बच्चों, नीचे की ओर टेन न्यूटन ऊपर की ओर टू न्यूटन, तो टेन माइनस टू तो रिजल्ट मिला एट न्यूटन। तो ये ऑब्जेक्ट पे नीचे की ओर जो वेट फोर्स होगा वो weight force eight newton, result resulting weight force eight newton लगेगा। अब, अब यहाँ पे एम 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 कट कर दोगे, यहाँ पे एम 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 कट कर दोगे तो आपको मिलेगा G dash equals to G minus M V square upon R cos lambda. देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने थीटा की जगह पे लेमड़ा लिखा है, आप थीटा भी लिख सकते हो, ऐसी कोई चीज नहीं है कि यहाँ पे लेमड़ा ही सिंबल दे, यहाँ पे थीटा अल्फा जो भी नाम लिखना है वो लिख सकते हो। तो यहाँ पे G dash equals to G minus M V square upon R cos lambda. ये जी क्या है? अर्थ की सरफेस के ऊपर का जो जी होता है 9.8, ये वो जी है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे ये जी क्या है? ये जी जो है ना वो अर्थ की सरफेस के ऊपर, अर्थ की सरफेस के ऊपर जो जी होता है, जिसको आप जी ई बोलते हो, on the surface G E बोलते हो, gravitational acceleration on the surface, वो जी ई है। तो ये जी डैश क्या है? ये जी डैश रिजल्टेंट एक्सेलरेशन। आपको आगे मैंने बताया था कुछ हाइट पे जी मिलता है, कुछ डेप्थ पे जी मिलता है। उसी तरह से ये अर्थ को घूमने की वजह से, अर्थ के रोटेशन की वजह से उसके लेटीट्यूड पे, ए लेटीट्यूड मींस अर्थ यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा है तो उसका लेटीट्यूड अलग होगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा है उसका लेटीट्यूड अलग होगा, यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा है उसका लेटीट्यूड अलग होगा। उसके लेटीट्यूड की वजह से जो भी जी में चेंज मिलता है तो वो फाइनली जी क्या होगा, उसको मैंने जी डैश बोला है। जी डैश यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जी डैश, समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे टाइटल क्या है बच्चों? Variation in effective gravitational acceleration G dash with latitude due to earth rotation. Earth के रोटेशन की वजह से भी जी में चेंज आता है और वो लेटीट्यूड पे जी क्या होता है वो यहाँ पे मैंने आपको दिखाया हुआ है। वो G dash equals to G E minus M V square upon R cos lambda, ये यहाँ पे दिया हुआ है। अब दूसरी एक बात, रोटेशनल मोशन में, रोटेशनल मोशन में आपने पढ़ा था v equals to, v equals to R omega, ये रोटेशनल मोशन चैप्टर में आपने पढ़ा था। तो यहाँ पे बच्चों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं ये v की वैल्यू रख दूँगा, g dash equals to G E minus M R square omega square upon R cos lambda. मैंने यहाँ पे वैल्यू रख दी, तो यहाँ पे आर स्क्वायर ऊपर आर स्क्वायर है, नीचे एक आर है, आर आर कट हो जाएगा, तो G dash equals to G E minus M R omega square cos lambda, ये आपको मिलेगा। देखो यहाँ पे आपको क्या मिला, G dash equals to G E minus M R omega square cos lambda, sorry M तो कट हो गया, यहाँ पे एम कट हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे एम कट हो गया इसका, यहाँ पे पहले से ही एम तो इसका कट हो चुका है, तो यहाँ पे एम कट हो चुका है, तो यहाँ पे G dash equals to G E minus यहाँ पे हो जाएगा R omega square cos lambda. समझ में आ रहा है, इसका एम यहाँ पे कट हो चुका है, मैंने मिस्टेक से लिख दिया था साथ में। तो यहाँ पे G dash equals to G E minus R omega square cos lambda, ये यहाँ पे आपको मिला। अब दूसरी एक बात बच्चों, यहाँ पे स्मॉल are क्या होगा वो हमें देखना है। यहाँ पे स्मॉल are क्या की वैल्यू क्या होगी, तो देखो स्मॉल are की वैल्यू अगर आपको देखनी है तो यहाँ पे एक काम करोगे, ये फिगर जो है उसके अंदर एक राइट एंगल एज्यूम करो, ये वाला राइट एंगल, ये वाला, ये वाला राइट एंगल एक एज्यूम कर दोगे अगर आप, ये वाला देखो यहाँ पे मैं ड्रॉ कर रहा हूं, तो यहाँ पे ये वाला जो राइट एंगल है, मान लो मैंने इसका नाम ए यहाँ पे रखा है बी और ये ओ, तो यहाँ पे ए, ये बी और ओ, तो ए टू बी क्या है, आर है। फिर, अ, बी टू ओ क्या है, रेडियस ऑफ Earth है, आर ई, और यहाँ पे क्या है, लेमड़ा है। तो आप ये फिगर देख के आप बता सकते हो यहाँ पे कोस लेमड़ा, यहाँ पे कोस लेमड़ा होगा क्या, R upon R E. Cos lambda क्या होगा, आर अपॉन आर ई। तो यहाँ पे स्मॉल are की वैल्यू क्या होगी बच्चों, स्मॉल are की वैल्यू होगी cos lambda into R E. यहाँ पे स्मॉल are की वैल्यू होगी cos lambda into R E. तो आप अगर स्मॉल are की वैल्यू यहाँ पे रख दोगे, यहाँ पे स्मॉल are की वैल्यू रख दोगे, तो यहाँ पे G dash, G dash equals to G E, फिर आप यहाँ पे लिख सकते हो ओमेगा स्क्वायर, और स्मॉल are की जगह पे क्या लिख दिया, R E cos lambda. R E cos lambda और एक कोस लेमड़ा तो यहाँ पे है, तो यहाँ पे आपको मिलेगा आर ई कोस लेमड़ा, इस कोस स्क्वायर लेमड़ा यहाँ पे, समझ में आ रहा है। तो G dash equals to G E minus omega square R E cos square lambda, आपको ये फॉर्मूला भी मिलेगा। तो जी डैश का फॉर्मूला लेटीट्यूड पे, लेटीट्यूड पे कोई भी लेटीट्यूड पे आप जाओगे, अगर आपको यहाँ पे लेमड़ा की वैल्यू मालूम है, कोई भी लेटीट्यूड पे जाओ, यहाँ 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 कहीं भी आप लेटीट्यूड पे जाओगे, अगर आपको लेमड़ा की वैल्यू मालूम है बच्चों, तो याद रखना आप यहाँ पे जी डैश आपको वो तुरंत मिल जाएगा, क्योंकि जी क्या है, G gravitational acceleration on the surface of the earth, वो तो 9.8 है, माइनस ओमेगा क्या है, अर्थ का एंगुलर वेलोसिटी, वो आपको दे देंगे। आर ई क्या है? रेडियस ऑफ Earth, वो भी आपको दे देंगे। और अकॉर्डिंग टू लेटीट्यूड लैम्बडा की वैल्यू भी आपको दे देंगे। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पे आपको जी डैश मिल जाएगा। एक तो ये फॉर्मूला है जी डैश ढूँढने का, दूसरा यहाँ पे ये एक फॉर्मूला है जी डैश ढूँढने का। ये, ये फॉर्मूला भी देखो, G dash equals to G minus V square cos lambda upon R. ये दोनों ही फॉर्मूला की हेल्प से आपको जी डैश मिल सकता है। अब तो क्या है बच्चों, इसके अंदर आप थोड़ा सा चेंज लाओगे, इसके अंदर आप थोड़ा सा चेंज लाओगे अगर, तो आपको अलग अलग फॉर्म में इक्वेशन मिल सकते हैं। लेकिन हमें सिर्फ ये दो ही याद रखने हैं। हमें देखो, मान लो यहाँ से जी कॉमन निकाल के और अलग कोई रेफरेंस बुक में कोई अलग दे दिया है, इसका ही सिंप्लीफिकेशन वो लोग करेंगे, लेकिन हम इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं करेंगे। हम ये दो याद रख लेंगे, ये इजी रहेंगे हमारे लिए। समझ में आ रहा है? तो ये हुआ आपको Earth के घूमने की वजह से जो जी में चेंज आएगा वो आपको finally G according to latitude क्या मिलेगा, वो फॉर्मूला। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, मान लो कोई ऑब्जेक्ट, मान लो कोई ऑब्जेक्ट इक्वेटर पे है, सिंपल सी बात है, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इक्वेटर पे है। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट मान लो आपने रख दिया है इक्वेटर पे, तो देखो बच्चों मुझे एक बात बताओ, यहाँ पे लेमड़ा है ना, ये लेमड़ा देख दिख रहा है आपको, यहाँ पे देखो एक लेमड़ा दिख रहा है, ये लेमड़ा, अगर ये ही ऑब्जेक्ट आप कहाँ पे रखोगे, इक्वेटर पे, इक्वेटर पे रखोगे, इक्वेटर पे रखोगे, इक्वेटर पे रखोगे, तो मुझे एक बात बताओ, ये ऑब्जेक्ट अगर इक्वेटर पे रख दिया तो ये लेमड़ा पूरा दब जाएगा, मीन जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये ऑब्जेक्ट अगर आपने रखा है यहाँ पे इक्वेटर पे, लेमड़ा यहाँ पे इस तरह से दब जाएगा, तो लेमड़ा हो जाएगा जीरो। समझ में आ रहा है? यहाँ पे इक्वेटर पे क्या हो जाएगा, लेमड़ा जीरो। तो मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ, चलो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, first case, first case at equator, at equator lambda की वैल्यू होगी नाइन, सॉरी जीरो, लैम्बडा की वैल्यू होगी जीरो। एट इक्वेटर लैम्बडा की वैल्यू जीरो होगी, तो कोस लैम्बडा वन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कोस लैम्बडा वन हो जाएगा। तो आपको यही जी डैश का फॉर्मूला, यही जी डैश का फॉर्मूला मिलेगा, G E minus omega square R E, यही फॉर्मूला आपको मिलेगा, ये फॉर्मूला देख लो आप। तो यहाँ पे इक्वेटर पे लेमड़ा जीरो तो कोस लेमड़ा की वैल्यू वन, तो यहाँ पे जी डैश का फॉर्मूला हो जाएगा। यहाँ से देख के आप सोचो, जी ई का G minus omega square R E minus omega square R E, cos lambda यहाँ पे वन, वन का स्क्वायर यहाँ पे वन, तो ये आपको यहाँ पे मिला। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट को आपने, अगर ऑब्जेक्ट को आपने उठा के यहाँ से उठा के आपने डायरेक्ट पोल पे रख दिया है, यहाँ पे नॉर्थ पोल होता है, तो आपने ऑब्जेक्ट को नॉर्थ पोल पे रख दिया है, तो ये जो लाइन होगी वो इस तरह से हो जाएगी। तो लेमड़ा जो है, लेमड़ा वो हो जाएगा 90 डिग्री, ये लाइन इस तरह से हो जाएगी, लेमड़ा हो जाएगा 90 डिग्री। तो सोचो बच्चों, यहाँ पे एट पोल, पोल पोजीशन पे, समझ में आ रहा है, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, एट पोल, पोल पोजीशन पे एट पोल लेमड़ा हो जाएगा 90, और लेमड़ा 90 हो गया बच्चों तो कोस 90 होता है जीरो, कोस 90 क्या होता है जीरो, तो आपको जी डैश जो है वो मिलेगा जी ई जितना ही, क्योंकि ये पीछे वाला पूरा स्टेप जीरो हो जाएगा, तो G dash equals to G E क्या मिलेगा, G dash equals to G E. तो पोल पे बच्चों अर्थ जो घूम रही है ना, अर्थ घूम रही है, उसकी वजह से पोल पे है ना जी में कुछ वेरिएशन नहीं होगा। G dash equals to G, देखो जी की वैल्यू क्या है 9.8, जी की वैल्यू 9.8, उतनी ही जी डैश की हुई। तो जो पोल होता है ना, नॉर्थ पोल साउथ पोल, उस पे ना बच्चों कुछ भी वेरिएशन नहीं मिलता है। ऑब्जेक्ट को अगर यहाँ पे रखा या तो यहाँ नीचे रखा, यहाँ पे पोल पे, तो याद रखना यहाँ पे कुछ भी वेरिएशन नहीं मिलेगा। जी डैश इक्वल्स टू क्या मिलेगा, नीचे देखो G dash equals to G मिलेगा। लेकिन अगर ऑब्जेक्ट को रखा है एग्जैक्ट बीच में इक्वेटर पे, ऑब्जेक्ट को रखा है बीच में एग्जैक्ट इक्वेटर पे, तो जी में ज्यादा वेरिएशन मिलेगा, मैक्सिमम वेरिएशन मिलेगा। यहाँ पे ये मैक्सिमम होगा, ये मैक्सिमम वेरिएशन है। देखो जी डैश में, जी डैश क्या हो जाएगा, G E minus omega square R E, ये मैक्सिमम जी डैश में ही वेरिएशन होगा यहाँ पे, कहाँ पे, इक्वेटर पे, समझ में आ रहा है। और यहाँ पे तो वेरिएशन ही नहीं है, समझ में आ रहा है, यहाँ पे तो वेरिएशन ही नहीं है क्योंकि G dash equals to G है, और यहाँ पे मैक्सिमम वेरिएशन होगा, मैक्सिमम वेरिएशन, मैक्सिमम चेंज वहाँ पे मिलेगा। तो ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है बच्चों, ये जी के अंदर फोर्थ मैंने आपको पढ़ाया। पहला क्या था, फर्स्ट क्या था, अर्थ के सरफेस के ऊपर, अर्थ के सरफेस के ऊपर ऑब्जेक्ट है तो आप जी ढूंढो, जिसको आपने बोला था जीई। फिर अर्थ की सरफेस से दूर है, एच हाइट पे, एच हाइट पे है तो आप ढूंढते थे जी एच। फिर कुछ डेप्थ में है, मान लो कुछ डेप्थ में ऑब्जेक्ट अगर कुछ डेप्थ में है, डी डेप्थ में, तो यहाँ पे आपको मिलता था जी डी। ये आगे मैंने तीनों डिराइव किए थे, on the surface, above surface, under surface, ये तीनों ही मैंने डिराइव किए थे, at depth D, on the surface और अबव सरफेस, तीनों जी मैंने डिराइव किए थे। और अभी जो आपको मिला यहाँ पे ये जो जी डैश, वो, वो क्या है, अर्थ के घूमने की वजह से भी चेंज आता है और वो चेंज का फॉर्मूला ये है। मैं इसका एक आपको सम बता दूं, चलो इसका मैं आपको एक सम बता दूं कि ये जो सम होगा वो कैसा होगा। देखो मैं आपको इसका एक सम करके बताता हूं। ये देखो यहाँ पे मान लो, आ, आपको दिया हुआ है एक, यहाँ पे एक डिजिट दिए हुए है इस तरह से, इस तरह से डिजिट दिए हुए है कि भाई लेटीट्यूड की वजह से लेमड़ा जो है ना, वो लेटीट्यूड की वजह से यहाँ पे है 60 डिग्री, ऑब्जेक्ट का लेटीट्यूड की वजह से जो है वो है 60 डिग्री, और अर्थ जो घूम रही है, अर्थ जो घूम रही है वो है यहाँ पे 4 पाई रेडियन पर सेकेंड। मान लो अर्थ या तो कोई भी दूसरा प्लेनेट, अर्थ या तो कोई दूसरा प्लेनेट 4 पाई रेडियन पर सेकंड से ये घूम रहा है, ओके। फिर लेमड़ा है 60 डिग्री, तो यहाँ पे लेमड़ा की वैल्यू 60 डिग्री, ओमेगा है 4 पाई, और रेडियस ऑफ प्लेनेट, कोई भी प्लेनेट के लिए भी अप्लाई होगा तो वो रेडियस है मान लो 10,000 किलोमीटर, उसको मीटर में कन्वर्ट करोगे तो, अ, ten raise to three metre. तो यहाँ पे देखो ये जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला में आपको यहाँ पे वो लोग दे देंगे, अ, कोस लेमड़ा, लेमड़ा की वैल्यू दे देंगे, रेडियस ऑफ प्लेनेट दे देंगे, जो भी प्लेनेट है, यहाँ अर्थ की बात है तो अर्थ की यहाँ पे आर ही लिखा है, कोई भी दूसरे प्लेनेट की बात होगी तो उसकी रेडियस दे देंगे, लेमड़ा दे देंगे, वो प्लेनेट का घूमने का एंगुलर वेलोसिटी दे देंगे, फिर वो प्लेनेट का जी, वो प्लेनेट का ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन वो भी आपको दे देंगे, वो प्लेनेट का जी भी आपको दे देंगे। फिर आपको वो पूछेंगे कि भाई मान लो ये जो जी है वो है मान लो 100 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मान लो ये जो जे अभी मैं रैंडम ले रहा हूं बच्चों, याद रखना ये सभी रैंडम ले रहा हूं, ओके, कोई फिक्स नहीं है। फिर आपको वो पूछेंगे कि भाई न्यू, अ, जी डैश यहाँ पे लेटीट्यूड की वजह से, उसको घूमने की वजह से, प्लेनेट के घूमने की वजह से जो जी डैश मिलेगा वो जी डैश कितना होगा, वो आपको इस तरह से पूछेंगे। समझ में आ रहा है? तो आप इस तरह से ढूंढ सकते हो। तो ये आपकी बुक में भले ही ना हो, लेकिन जे डब्ल्यू नीट के लिए एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। तो इसके फॉर्मूला और ये कॉन्सेप्ट बच्चों याद रखना।